बिसमिल्ल्य रुख्माद ररहिम, चैप्टर नबर 19 का ये नुमेरिकल है, 19.6 है, पेज नबर 330 के उपर है, और ये मोस्ट रिपीटिड है एक्जाम है, यनि 10 एर के अंदर आप देखेंगे, तो ये आपको काफी दफा ये क्वेशन आया हुआ नजर आएगा, तो मेरे पास इस वक्ट चुके 10 एर नहीं है, मुझे एर नहीं मालूम, लेकिन इन्शालला ये विल फाइंड के काफी दफा ये रिपीटिड है, तो हम इस नुमेरिकल को सॉल्फ करते हैं, अच्छा नुमेरिकल से पहले मैं आपको बार बता दूँ, इसकी जो थियोरी है, न 126 इसका अटामिक मैस है, हमेशे अटामिक मैस उपर लिखायाता है, और 52 इसका अटामिक नंबर है, यानि अटामिक नंबर को अगर आपको याद हो तो हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं, और यह जो अटामिक मैस होता है, इसको हम A से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, तो of telium atom भी given है और वो भी u के अंदर ही हमें given है और कहरा one u अगर mass हो one unified atomic mass unit हो तो उसको अगर energy में convert करें तो वो इतने बनती है इसको कहां use करेंगे ये numerical के end में हम आपको बताऊंगा so binding energy मालूम करने जाते हैं कि binding energy है क्या तो आपकर अगर कोई theory याद हो आपने वीडियो देखी हो तो मैंने वहाँ पर आपको explain करने कोशिश की है कि जो binding energy होती है वो basically कहां से आती है जो mass defect होता है उसको जब हम c square से multiply करते हैं तो वो हमारे पस binding energy बन जाती है तो सबसे पहला जो टास्क है वो हमारे पस क्या है हमें क्या मालूम करना है हमें delta आइम यहीं मैस defect मालूम करते हैं नुमरीकल के अंदर बाज उकात इक्जाइन में जो नुमरीकल है उसमें मैस defect भी calculate करने को बोलता है और फिर binding energy भी calculate करने को बोलता है तो हमारे book में से viral banding energy directly हमें कहा हुआ है So mass defect कैसे मालूम करेंगे जब भी हमें इसी तरीके से atomic mass, atomic numbers दिये होंगे proton का mass, neutron का mass दिये होगा तो आप इस video के अंदर देख सकते हो कि मैंने आपको formula explain किया है कि delta m जो होता है वो हमारे पास होता है number of proton multiply by mass of proton plus a minus z जिसे मैंने कहा था number of neutron जब यह atomic mass में से atomic number को minus करते है this is called the number of this gives you the number of neutron और इसको multiply करना है mass of neutron से और उसके बाद यह हमारे पास कौन से mass था यह हमारे पास theoretical mass था और minus उसके बाद मैंने वहाँ पर video में explain किया है कि हमें experimental mass को लिखना होता है तो इसलिके से mass defect हम calculate करते है तो आज तमाम data हमें given है हमें सिर्फ values को put करना है और कुछ भी नहीं है देखिए मैं अभी put करके बताता हूँ z जो है वो number of proton होते हैं और मैं आपको बता चुका हूँ video पर के z जो है वो कितना है 52 है मेरे पास तो मैंने लिखा 52 multiply by mass of proton जो के मेरे पास given है 1.0078 plus atomic mass यह देख लिए atomic mass हमारे पास 126 है तो हमने atomic mass की जगा पर लिखा 126 minus z जो कितना है 52 है और multiply कर देंगे neutron के mass है जो के मुझे given है 1.0086 और minus experimental mass अब जो telium mass experimental mass उसना खुद हमें धिया हुए और वो 125.925.9033 यू के अंदर है ठीक है यह दिया हुए जो के मैंने यहां पर लिख दिया इसकी experimental mass की जगा पर है अब हमें सिर्फ क्या करना है इसको calculate करना है calculator से तो बहुत simple सा है आप इसको कर सकते हैं देखिए 52 को जब भी आप 1.0078 से multiply करेंगे अब इन दोनों को अगर आप प्लस कर लिजे delta m is equal to इन दोनों को हम प्लस करते हैं तो हमारे पास यह कुछ बनता है 127.042 ठीक है यह मेरे पास आगया यह किसका answer है यह इसका answer मेरे पास आए और minus मेरे पास क्या चल रहा है 125.9033 अब जब इन दोनों को मैं minus करता हूँ तो जो मेरे पास answer आता है वो answer आता है 1.1387 और इसके unit क्या होगा delta m का यू लिखा हुआ होगा क्यों देखिए उपर जितने भी हमें masses जिये हो है proton का हमारे पास mass है हमारे पास neutron का mass है हमारे पास चाहे वो telium का mass है वो सब किसके अंदर given है हमें यू के अंदर given है अच्छा अब हमें क्या करना है अब हमें चुके हमने mass defect और मालूम कर लिया है और जो कि किस में आ रहा है यू में आ रहा है अब हमें मालूम करनी है उससे binding energy तो देखो binding energy अगर तो मैं इस formula के अंदर put करता हूँ जिसके मैंने theory में explain किया हूँ तो मुझे जो है वो mask इसमें चाहिए होगा मुझे mask चाहिए होगा हर सुरत में kg के अंदर तो सबसे पहले मैं mask को kg में निकालूँ और फिर उसको मैं c2 से multiply करके binding energy joules में calculate करूँ फिर उस joules को दुबारा electron world में convert करूँ इसे long story इसी चीज से बचने के लिए वो exam में भी और book में भी directly हमसे बात करता है वो कहता है देखिए यह उसने data given दिया होता है यह exam में भी given होता है class जाद रखिएगा ठीक है numerical के अंदर लिखा होता है वो कहता है कि अगर एक u mass होगा तो mega electron world में कितने energy बनेगी 931.5 यह conversion factor already given है हमें तो हम इसी conversion factor को आज use करेंगे हम उसे बोलेंगे कि हम जानते हैं कि 1 u जो होता है वो 931.5 mega electron world के एक वले है तो मेरे पास कितना u है हमारे पास जो answer है वो तो इतना u है मेगा electron world तो जब मैं इसको multiply करूँगा तो 1.1387u जो है वो convert होगा convert into binding energy वो binding energy के अंदर convert होगा यह जो 1.1387u है ना इसको मैंने 1 u से multiply किया तो यही रहा तो convert into binding energy जो किसके बराबर होगा इन दोनों को जब तो apply करोगे तो यह बनेगा 1060.6905 और साथ में unit क्या जाएगा mega electron volt यह हमरे पस बनेगा अच्छा अब तुम चाहो तो point को three digit आगे यानि scientific notation में लिखना चाहो तो one two and three three digit कर लो तो one point zero six zero और exponential चुके तुम तीन डिजिट तुमने move कर रहा है तो exponent three और साथ में क्या जाएगा mega electron volt यह हमारे पास book के अंदर लिखा हुए तो इस तरीके से यह solve हो जाए अच्छा इस numerical के अंदर exam में बाद वकाथ हमें वो एक और चीज़ भी calculate करने को बोलता है जिसे कहते है packing fraction अपने वीडियो में यह भी explain किया बाए कि packing fraction क्या होता है बहुत simple सा है अभी चुके हमने binding energy calculate कर लिए यह मेरे पास आ रहे है binding energy का answer ठीक है तो packing fraction calculate करना को issue नहीं है packing fraction को short form में मैं PF लिख रहा हूँ और वो क्या होता है जो भी आपके पास binding energy आती है उसको आप atomic mass से या जिसको आम तो पर nucleon number भी कहते हैं उससे आप divide कर देते हैं तो आप 1.060 exponent 3 जो के mega electron volt के अंदर ह अगर हम divide कर दें इस question में देखिए ए हमारे पास कितना है 126 तो मैं इसको अगर 126 से divide कर दूँ तो अब जो भी मेरे पास answer आएगा वो answer मेरे पास क्या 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 आएगा packing fraction so this is how it is simple कि इतना ही simple है कि बस आपको इस value को यहां पर होगा लिख देंगे आप ठीक है तो exam में यह पूछता है तो उसको भी जहन में रखेगा आप लोग